Hello friends, welcome to my channel. कैसे हो आप सभी लोग? मैं हूँ शिवी और आपका मेरे चैनल में स्वागत है। अगर आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करके जाना और आपको बताना मैं आपको कैसी लग रही हूँ।
और यहाँ पे उपटन बनाने के लिए मैंने घी लिया है, फोर टेबल स्पून आटा लिया है, कसूरी हल्दी ली है। इससे बच्चों की स्किन येलो कलर की नहीं होती, आप नॉर्मल हल्दी भी ले सकते हो बट उसका कलर बच्चों की स्किन पे रह जाता है। वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे बेसन लिया है, साथ में कच्चा दूध लिया है। दूध की क्वांटिटी आप ऐसे रख सकते हो जिस क्वांटिटी में आप आटा लगा रहे हो ना वो थोड़ा थोड़ा करके आपको ऐड करना है, एक साथ ज़्यादा ऐड नहीं करना क्योंकि ज़्यादा ऐड करोगे तो गीला हो जाएगा और वो आप अच्छे से कर नहीं पाओगे। और ये जो उपटन आप बना रहे हो ना ये आप विंटर में भी यूज ले सकते हो क्योंकि अभी वेदर चेंज हो गया, आप गीला उपटन बच्चों की स्किन पे लगाओगे ना तो उन्हें ना मतलब सर्दी फील होती है, तो बच्चा इतना कंफर्ट नहीं होता। तो ये आप सर्दियों में भी इससे आप इजीली बच्चों को कर सकते हो क्योंकि जैसे कि आप Face पे कर रहे हो तो पूरे कपड़े मत खोलिए उस टाइम पे, जैसे जब Face पे हो जाए ना तब आप ऊपर के कपड़े खोलिए फिर नीचे के खोलिए, एक एक करके आप रिमूव कर करके आप बच्चों को ईजीली कर सकते हो और इससे बच्चों को ठंडा भी फील नहीं होता है। एंड सबसे पहली चीज़ जो आप लोई करो उससे पहले थोड़ा सा ऑयल बेबी की स्किन पे लगा दीजिए। मैं यहाँ पे पहले ऑयल लगाया है क्योंकि अगर बच्चों की स्किन ड्राई होती है और सीधा आप आटा लगाओगे ना तो उनकी स्किन पे दर्द हो सकता है उनको, तो हल्का सा आप ऑयल लगा दीजिए। उसके बाद में आपको लोई करना स्टार्ट करना है। एंड लोई करना आप तब से स्टार्ट कर सकते हो जब से बच्चे की अम्बिलिकल कॉर्ड गिर जाते उसके बाद से आप कर सकते हो, बट स्टार्टिंग में बहुत धीरे धीरे करने है, बहुत सॉफ्टली सॉफ्टली, क्योंकि बच्चों की स्किन बहुत सॉफ्ट होती है ना, तो बहुत स्लोली स्लोली प्यार से करना है, ये नहीं प्रेशर से आप कर रहे हो, धीरे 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 करते जाइए। जैसे जैसे बच्चा थोड़ा बड़ा हो रहा है तो उस वक्त आप थोड़ा थोड़ा आप अपना प्रेशर बढ़ा सकते हो, पर स्टार्टिंग में बिल्कुल भी नहीं बढ़ाना। और जो आपकी डायरेक्शन होनी है ना बच्चे की हेयर के ऊपर डिपेंड करती है। जैसे कि हम वैक्स कराते हैं तो वैक्स की स्ट्रिप जब कोई खींचता है, आपने देखा हो तो अपोजिट डायरेक्शन में खींचते हैं कि हेयर ईजीली निकल जाए। तो बस आपको यहाँ पे भी उस चीज़ का ध्यान रखना है, जैसे कि बच्चों के जो भी बाल है ना उसके अपोजिट में करोगे तो बा-, बाल है ना आटे के साथ लगना स्टार्ट हो जाते हैं। और इसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करवाना, तो बीच बीच में रोने लग जाती तो मैं चुप कराती जाती हूँ और करती जाती हूँ। और मोस्ट ऑफ टाइम मैं ट्राई करती हूँ, जब ये ज़्यादा रोती तो मैं सोते हुए ही करती हूँ, जगते हुए नहीं करती हूँ। एंड आप जब भी लोई कर रहे हो ना फर्स्ट डे आपको बहुत ज़्यादा नहीं कर देनी कि आपको लगे कि आज आज में तो मुझे पूरे बाल इसके हटा ही लेने हैं, और ज़्यादा फोर्स के साथ भी मत करना वरना रैसे जैसे दाने रेड रेड स्किन बच्चों की हो जाती। धीरे धीरे आपको सॉफ्टली सॉफ्टली करना और ज़्यादा मत रगड़ना कि एक ही जगह पे आप ज़्यादा देर तक करते जा रहे हो तो भी बच्चों की स्किन रेड होने के चांसेज होते हैं। तो मैं तो यही कहूँगी कि जैसे मैं कर रही हूँ आपको आइडिया लग रहा है कि मैं किस तरीके से कर रही हूँ, पहले अपवर्ड कर रही थी फिर दोनों तरफ से कर रही थी। तो इस तरीके से आपको बेबी को सॉफ्टली सॉफ्टली करना है, एक साथ बिल्कुल भी मत कीजिए कि आज ही आपको पीएचडी कर लेनी है एक साथ। और एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगी, अगर आपको लगता है कि आप एक ही दिन में बच्चों की हेयर इससे चले जाएंगे तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ओनली वन डे में तो कभी आपको रिजल्ट ही नहीं मिलेगा।
स्टार्टिंग के कुछ दिन तो मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस अगर आपको बताऊँ तो मुझे ऐसा लगता था कि ये सब वेस्ट ऑफ टाइम है, मेरे बेबी के इससे कोई भी हेयर नहीं जा रहे हैं। बट धीरे धीरे जब मैं करती गई ना, मैंने सोचा चलो कोई नहीं, इससे बच्चों की स्किन तो क्लियर होती है, कलर भी निख-, निखरता है, तो कोई नहीं अपन करते हैं। तो धीरे धीरे मुझे इम्पैक्ट दिखाई दिया, बट स्टार्टिंग में तो मुझे बिल्कुल भी नहीं लगा था कि एक भी बाल निकल भी रहा है। तो रिजल्ट देखो आप यहाँ देख रही हो, मैं आपको हेयर दिखा रही हूँ। इसके इस तरीके से हेयर निकलना स्टार्ट हो जाते हैं। इसके Face के हेयर है और इसके Face पे बहुत ज़्यादा हेयर है। तो मैं कृष्णा के टाइम पे तो नहीं किया था, पर इसके टाइम पे मैं कर रही हूँ क्योंकि कृष्णा के हेयर नहीं आए थे। तो ये इसका जो रिजल्ट है ना आपको लॉन्ग टाइम में जाके मिलेगा, मतलब आपको आराम से तीन चार महीने लग जाएंगे करते करते, क्योंकि एक साथ तो बिल्कुल बाल जाने वाले नहीं हैं। तो आप कर रहे हो तो मेरे अकॉर्डिंग तो आपको पेशेंस रखना होगा, तभी आप कीजिए, क्योंकि ये एक नेचुरल प्रोसेस है और नेचुरली आप अगर आप हेयर बच्चों के रिमूव भी करते हो ना तो टाइम तो लग ही जाता है, बस आपको कंटिन्यूशन में करते रहना है। सबसे बेस्ट ये है कि विंटर आ रहा है तो आप विंटर में भी कर सकते हो, बच्चों को कपड़े पहना के थोड़ा थोड़ा रिमूव करते हुए, तो कोई दिक्कत नहीं है। लिक्विड वाला जो पेस्ट वाला मैं इसके करती थी, बट उसमें क्या होगा कि मैं सर्दियों में वो नहीं कर सकती और मौसम अभी चेंज हो रहा है तो इसको कोल्ड होने के चांसेज पूरे होंगे। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के।